भाई एग्जाम कोई भी हो, चाहे पीसीएस का हो या फिर यूपीएससी का हो, यो ला नीना, एल नीना, ठंडी धारा, गर्म धारा, यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। बिल्कुल हरा भरा ये टॉपिक है, बट कन्फ्यूजन वाला बहुत है। भूल जाते हैं कि हम की ठंडी धारा कौन सी, गर्म धारा कौन सी, ला नीना क्या है, एल नीनो क्या है। तो इसको क्या करना है, टेबुलर फॉर्म में लिखना है। जैसे कि यहाँ पे एल नीनो और इधर ला नीना, और कई बार इसको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ पढ़ना है। जब तक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा यहाँ पे क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ऐसे ही आपको इसके लिए कुछ ठंडी और गर्म धाराओं के लिए ट्रिक यूज़ करना होगा। जैसे कि आप यहाँ पे लिख सकते हो कि जैसे गर्म धाराएँ हो गई तो इसमें हम B A A ji Q, बाग क्यू। ठंडी धाराएँ जैसी होगी इसके लिए हम L O B H F के के, लोब एफ के के, इस टाइप से कर सकते हैं। जो भी आप बनाओ ट्रिक आप अपने मन से भी बना सकते हो। तो ऐसे करके ये वाले टॉपिक आप कवर कर सकते हो। और जब भी ये वाला टॉपिक कवर करें ना तो मैप के साथ करें। जैसे कि ये मेरा एटलस का मैप है, तो यहाँ से क्या करना है आपको, जब भी आप करो ना तो यहाँ से देख लो कि प्रशांत महासागर में अगर गर्म धाराएँ तो किधर जा रही हैं और यहाँ पे क्या होगा, इधर से उधर जा रही हैं तब क्या होगा। तो ऐसे करोगे ना तो क्लैरिटी के साथ आपका ये टॉपिक पूरा हो जाएगा और आपका क्वेश्चन गलत नहीं होता है। मुझे लगता है ये अप्रोच काफ़ी सही रहेगी इस टॉपिक के लिए। Thank you.